नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। डॉक्टर रेमंड मूडी जी के केस में से आज के इस हमने केस को लिया है दोस्तों। और ये जो कहानी है देखने के लिए तो आपको नॉर्मल लगेगी, लेकिन एक इंसान की और एक आत्मा की सोच में कितना अंतर होता है ये आपको समझ आएगा। एक ही है इंसान, जैसे मैं हूँ, मेरे विचार कुछ अलग हो सकते हैं मेरे, लेकिन मेरी आत्मा के जो विचार है वो किस तरीके से होंगे, आप हो, आपकी आत्मा के जो विचार है वो किस तरीके से होंगे, इसको हम अच्छे से समझ पाएंगे। तो डॉक्टर रेमंड मूडी ये कहते हैं कि एक मरीज़ पर जब उन्होंने एक पास्ट लाइफ रिग्रेशन किया था एक बार, तब उस जो मरीज़ था, वो जो इंसान था, उसने कुछ इस तरीके से बात कही कि एक जीवन में वो अपने भतीजी को लेकर, एक छोटा सा पुल था, मतलब पुराना वो ज़माना था और वो पुल भी एकदम कच्चा था और उस वक्त बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रही थी। वो डर डर के ही अपनी भतीजी को पुल से अपने गाँव तक ले, लेकर जा रहा था और दूसरा भी कोई रास्ता नहीं था जाने का, वो डर डर कर लेकर जा रहा है और बहुत ज़्यादा मतलब कब वो पुल ढह जाएगा और वो मर जाएंगे ऐसे उसको लग रहा था। और अपने भतीजी को एकदम जान से भी ज़्यादा मतलब ये संभालने की कोशिश कर रहा था। और बाद में दोस्तों जो नहीं होना था वही हो गया, वो पुल एकदम ढह गया और वो दोनों मतलब पानी में डूबते डूबते ही चले गए और मतलब उस बहाव में वो बहते जा रहे हैं। और उसके बाद वो जो इंसान था वो ये कहता है कि मैं भी डूब रहा हूँ, लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा बुरा उस मेरे भतीजी को लग रहा था, बेचारी मुझे वो ऐसे पकड़ी थी, लेकिन अब वो मतलब पानी में बहती जा रही है, मैं उस तक पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन फिर भी मैं उस तक नहीं पहुँच पा रहा हूँ। और उसके मन में वो जो गिल्ट था दोस्तों, वो इतना मतलब भर गया था कि हे भगवान मैं इसको क्यों लेकर आया, हे भगवान अगर मैं इसको लेकर आया तो मैं भी मतलब चला जाता, मैं मर जाता, लेकिन इसको मैं बचा पाता। तो इस तरीके से उसको बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा था। वो ये सोच रहा था कि मैं एक कहीं ना कहीं हत्यारा हूँ, इस तरीके से उसकी सोच बन गई थी। और ये जो मतलब डॉक्टर रेमंड मूडी कहते हैं कि जब उस इंसान पर मैं पास्ट लाइफ रिग्रेशन कर रहा हूँ, वो जो मतलब घटना है वो घट कर गई है बहुत सालों पहले, लेकिन उसके चेहरे पर मुझे वही दुख दिख रहा है जो उस इंसान को उस मतलब समय हुआ था। और उसके बाद डॉक्टर रेमंड मूडी ये कहते हैं कि उस इंसान ने उसके बाद कुछ इस तरीके से बातें कही, उसको बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है कि मैं इसको क्यों लेकर आया, मैं उसको नहीं बचा पाया, भगवान मुझे माफ़ कर देना, मुझे इसके लिए सच में बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा है, मैं इसका बहुत ही बड़ा अपराधी हूँ। और उसके बाद क्या हुआ दोस्तों कि वो जो मतलब इंसान था उसकी जान चली गई, मतलब वो पानी में डूब रहा था, बाद में उसका मतलब सांस नहीं ले पाया। और जब वो इस दुनिया से चला गया तब वो ये कहता है कि मैं अभी अपने आत्मा से कहीं ना अपने शरीर से मेरी जो आत्मा है वो धीरे धीरे ऊपर आ रही है। और उसके बाद वो ये कहता है कि मेरे मन में जो भी पछतावा था वो अपने आप ख़त्म हो गया। और वो ये कहने लगा कि अगर उसकी मृत्यु हो गई है और वो नेचुरल ही मृत्यु है, मतलब इस दुर्घटना को भी एक आत्मा के लिहाज से नेचुरल ही समझा जाएगा। अगर कोई सुसाइड वगैरह करे तो उसको आत्मा के लिहाज से नेचुरल डेथ नहीं माना जाता, उसको इस इंसान की मतलब खुद की वो कहीं ना कहीं एक इच्छा उस तरीके से देखा जाएगा और उसने जो भी चीज़ें अधूरी रखी है उसको पूरा करने के लिए उसको फिर से पृथ्वी पर आना पड़ता है। लेकिन ऐसा जो दुर्घटना होती है वो एक नेचुरल डेथ ही मानी जाएगी।
और उसके बाद उस इंसान ने ये कहा कि उसकी अगर उस लड़की की ऐसी नेचुरल डेथ होनी थी तो वो हो ही जाती, वो कहीं पर भी होना। और उसके बाद वो ये कहता है कि उसके मन से पूरी तरीके से पछतावा चला गया और उसने मतलब उसके मन में कुछ इस तरीके से अपने आप वो सोच रहा था कि अब उस जो ईश्वर है जिन्होंने हम सबको जीवन दिया है, वो उस लड़की के साथ बहुत ही अच्छा ही कुछ करेंगे, मुझे पूरा यकीन है। अब मुझे उसके लिए ज़रा भी बुरा नहीं लग रहा। और वो जो आत्मा थी दोस्तों, वो अपने आप आगे बढ़ गई। इतनी ही ये कहानी है, इससे बड़ी नहीं है, उसने इससे ज़्यादा भी आगे कुछ नहीं देखा। लेकिन ये जो बात है हम सब के लिए बहुत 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 ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज पृथ्वी पर दोस्तों मैं बस पछतावे की बात नहीं कर रहा, हम बहुत सारी चीज़ों में अटके होते हैं। मैं ये नहीं कर पा रहा, मैं अपने परिवार को खुशियाँ नहीं दे पा रहा, मैं किसी को मतलब किसी के लिए कुछ नहीं कर पा रहा, मुझे उसके लिए बहुत कुछ करना है लेकिन मैं वो नहीं कर पा रहा। इन सारी चीज़ों को लेकर हम खामखा मतलब इसके बारे में सोचने की भी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी हम सोचते रहते हैं और अपना ही मतलब मूड ऑफ करते रहते हैं। यहाँ पर यह बात महत्वपूर्ण है दोस्तों, आप कोशिश तो कर रहे हैं ना, जितना हो सके आप अपना हंड्रेड परसेंट तो दे रहे हैं ना, तो आप मत चिंता करना। जो चीज़ें आपको मिलनी है वो ज़रूर मिल जाएगी, जो नहीं मिलनी है वो मिलकर भी छीन ली जाएगी। इसलिए इन सारी चीज़ों को लेकर आप ज़रा भी मत दुखी होना। जो ईश्वर है दोस्तों वो सारी चीज़ें अपने हिसाब से बराबर करते रहते हैं। हमारी जो आत्मा है जब पृथ्वी पर आती है तब वो सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से चयन करके आती है। इसलिए मैं कुछ अपने हिसाब से ये कर दूंगा ऐसे मत सोचो। जितना हो सके अपना हंड्रेड परसेंट देना, उससे उतना करके भी वो सारी चीज़ें समझो नहीं हो रही है तो उसके बारे में ज़्यादा मत सोचना। यहाँ पर आप सोचिए कि हमसे कितना बड़ा उस इंसान का दुख था कि जहाँ पर वो अपनी भतीजी को नहीं बचा पाया। एक बोलते हैं ना कि कभी कभी इंसान अपने बच्चे का भी उसको कुछ नहीं लगेगा क्योंकि वो उसकी जिम्मेदारी है, लेकिन उसके माता पिता को क्या लगेगा और मेरे भरोसे उसने उन्होंने भेजा था तो उनको क्या लगेगा, तो ये भी उसके मन में हो सकता है कि उस वक्त पछतावा हो। लेकिन दोस्तों एक आत्मा के स्वरूप में वो समझ पाया कि इसके पीछे भी एक अलग निराले नियति के खेल है, इसलिए मैं भी इसमें कुछ नहीं कर सकता था। और अभी मुझे पूरा यकीन है कि अगर वो आत्मा उस मतलब दुनिया में जाएगी तो ईश्वर उसको ज़रूर संभालेंगे, ईश्वर ने उसको बहुत ही बड़ा आधार दिया होगा, आसरा दिया होगा, तो मैं अभी इन सारी चीज़ों के बारे में नहीं सोचूंगा। तो इस तरीके से सारी चीज़ें हैं पृथ्वी पर, हम कोशिश करके भी हमें ना मिले तो किसी भी पछतावे में मत आप अटकना दोस्तों, जो होना है वो होकर ही रहेगा। इसलिए जितना हो सके बस कोशिश करते रहो, मिलना न मिलना यह हमारे हाथ में नहीं है। तो ऐसी चीज़ें जो हमें कोशिश करके भी नहीं मिलती उसको लेकर आप ज़रा भी दुखी मत होना, और आपके जीवन में जो चीज़ मिलनी है वो आपके सामने ज़रूर आएगी, इसलिए उसके लिए आप मतलब जितना हो सके अच्छे से प्रयास करते रहना, जो आपका है वो आपको हंड्रेड परसेंट मिल के ही रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं, और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी, और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं, और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।